श्वेतपर्ण एचआरडी इंस्टीट्यूट के Psychometric Test के ट्रेनिंग्स के इस वीडियो सीरीज में अभी हम देखने वाले हैं कि जब हम ए टेस्ट देते हैं, कैंडिडेट्स, कोई भी कैंडिडेट्स ए टेस्ट देता है तो उसे कौन से प्रोसेस फॉलो करने होते हैं। कोई भी टेस्ट देने के लिए जब रेडी होता है तो उस पर्सन्स को हम एक लिंक देते हैं। वो लिंक व्हाट्सएप थ्रू आ जाती है या ईमेल थ्रू आ जाती है और लिंक्स ओपन करने के बाद कुछ क्वेश्चंस सामने आते हैं और उस क्वेश्चंस के आंसर्स मिलने से उस पर्सन की पर्सनालिटी का एनालिसिस होता है। पर्सनालिटी का एनालिसिस दो तरह से होता है। एक डिस्क प्रोफाइल यानी उसकी सोच, उसकी समझ, यानी डिस्क पर्सनालिटी एनालिसिस होता है। और सेकंड थिंग्स उसी पर्सनालिटी का यानी उस कैंडिडेट्स का Multiple Intelligence का मैपिंग होता है, उसकी जो गुणवत्ता है उसकी मैपिंग होती है। ये दोनों भी एनालिसिस इस टेस्ट द्वारा किए जाते हैं। जब कैंडिडेट्स उस लिंक पे क्लिक करता है तो उसे अपना नाम लिखना होता है, फ्रेंचाइजीज कोड लिखना होता है, एड्रेस लिखना होता है और उसमें सबसे ज़रूरी चीज़ होती है कि उसे दिया हुआ पासवर्ड भी इंटर करना है। विदाउट पासवर्ड ये जो टेस्ट है वो शुरू नहीं होती। एक बार वो पासवर्ड डाल देते हैं और सबमिट करते हैं तो Multiple Intelligence बेस्ड क्वेश्चनियर सामने आता है। ये फर्स्ट सेट है कि जो Multiple Intelligence के क्वेश्चंस आते हैं। अभी हमें समझ लेने हैं कि ये क्वेश्चंस किस तरह के हो सकते हैं। जैसे पहला क्वेश्चन आता है सामने कि आपको पूछा जाता है you enjoy listening to other people talking. अभी इसमें चार हमें ऑप्शंस मिलते हैं, उसमें से एक ऑप्शंस को हमें क्लिक करना है। यानी पहला क्वेश्चन क्या है कि क्या आप अन्य लोगों की बातें सुनना या अन्य लोगों के साथ आप जब बात करते हो, उनसे सलाह मशवरा करते हो, उनसे आप टॉक करते हो तो आपको आनंद मिलता है क्या? अगर हाँ आनंद मिलता है तो कौन से लेवल पे मिलता है, कितने परसेंट आपको आनंद मिलता है? तो ये जो चार ऑप्शंस आपके सामने आते हैं, ये ऑप्शंस अभी हमने यहाँ पे नहीं दिए। जब टेस्ट होती है तो ये चार ऑप्शंस आपके सामने आते हैं, उसमें से एक ऑप्शंस आपको चुनना है जो आपकी प्रायोरिटीज रहेगी, किस प्राधान्यता से आप उसे देखते हो तो उसके हिसाब से आप वो ऑप्शन चूज कर लेते हो और फिर सेकंड क्वेश्चन के ऊपर जाते हो। जैसे सेकंड क्वेश्चन आपके सामने आ गया, you like to work with computers and calculators. क्या आप कंप्यूटर और कैलकुलेटर पर काम करना पसंद करते हो? अगर हाँ तो कौन सी लेवल पे? Number one, number two, number three, number four options आपके सामने आ जाते हैं, आपको उसमें से एक ऑप्शन चॉइस करना है। चलो इस तरह से टेस्ट में से सेकंड क्वेश्चन का आंसर भी हमने दे दिया। Now third questions, You find activities like riding a bicycle, skating, walking on a beam which you have to balance. यानी आपको दौड़ना पसंद है क्या, बाइक चलाना पसंद है या स्केटिंग चलाना पसंद है, घूमना आपको अच्छा लगता है क्या, किसी भी बीम पे चलना, किसी भी रॉड के ऊपर चलना या किसी नैरो लेन पे चलना और खुद को बैलेंस करते हुए चलना, ऐसी कोई चीज़ आप करना पसंद करते हो क्या? सब के सब चीज़ नहीं, उसमें से कोई अगर एक भी आप करते हो और वो अच्छी तरह से करते हो तो फिर कौन सा ऑप्शन आप चूज़ करोगे, कौन सी प्रायोरिटी पे आप वो करते हो, यानी दिल से वो कितना करते हो या फिर सो सो करते हो, तो आपको ऑप्शन चूज़ करना है। आउट, आउट ऑफ फोर आपको एक ऑप्शन चूज़ करना होता है और वो चूज़ करने के बाद आप नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाते हो। जैसे you enjoy playing musical instrument, जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स रहते, संगीत वाद्य यंत्र जिसे हम कहते, वो आप संभाल सकते हो क्या, बजा सकते हो क्या? आप संभालना that means वो हैंडल कर सकते हो, यानी आप अच्छी तरह से बजा सकते हो क्या? अगर हाँ अच्छी तरह से आप बजा सकते हो तो फिर कौन सी प्रायोरिटीज़ है वो? सो, कितना हंड्रेड परसेंट आप अच्छा उसे बजा सकते हो, फिफ्टी फिफ्टी आपको पसंद आता है, जो भी ऑप्शन, चार ऑप्शंस आपके सामने आएंगे तो उसमें से एक ऑप्शन आपको चूज़ करना है। इस तरह से Multiple Intelligence का नेक्स्ट क्वेश्चन फिर आपके सामने आ जाता है। You like to work and play with other kids, यानी आपको अन्य बच्चों के साथ काम करना, खेलना पसंद है या आपको अकेले ही काम करना पसंद है? तो अकेले अगर करना है तो फिर, अ, अन्य बच्चों के साथ तो नहीं खेलना पसंद है, तो उस हिसाब से आप प्रायोरिटी सेट करोगे। यानी आपको आंसर्स देना है, क्या आप अन्य बच्चों के साथ काम करना या खेलना पसंद करते हो? हाँ, ज़्यादा पसंद करते हो तो फिर आप चारों में से क्या पसंद करोगे? अगर सो सो है सो, अ, यानी वो कौन सा ऑप्शन आप चूज़ करोगे, वो आपके ऊपर डिपेंड है। आउट ऑफ फोर कोई तो एक ऑप्शन आपको चूज़ करना है। इस तरह से ये जो पूरा क्वेश्चन सेट है मल्टीपल इंटेलिजेंट वाला, वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहते हैं और उनके आंसर्स देना बहुत ही इजी होता है। ज़्यादा हमें कुछ कैलकुलेशंस नहीं करना है, कहीं पे भी कुछ ऐसे सवाल नहीं है कि जहाँ पे आपको ज़्यादा दिमाग लगाना हो। जो चीज़ें आपकी है, जो इनबॉर्न है या जो भी आपने अभी तक का एक्वायर किया हुआ है, जैसे भी है, जो आपको उस वक्त आ रहा है सामने, वो आंसर्स आपको चूज़ करना है और नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर जाना है। जिस तरह से हमने Multiple Intelligence के क्वेश्चंस देखे, उसी तरह से personality based questions next set पे आ जाते हैं। यानी जो डिस्क एनालिसिस हम बोलते हैं उसके लिए क्वेश्चनियर्स आपके सामने आ जाता है और आपको फिर क्वेश्चंस के आंसर्स देने हैं। जैसे पहला क्वेश्चन आपके सामने आ गया, I like people who are direct and to the point.
ये एक सवाल ही है आपके लिए, जैसे क्या आपको लोग पसंद है कि जो सीधे और सटीक बातें करते हैं, यानी जो स्ट्रेट फॉरवर्ड रहते हैं, ऐसे लोग आपको पसंद है क्या? तो आप आंसर दोगे हाँ पसंद है, तो फिर आप एक ऑप्शन चॉइस करोगे। नहीं, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट मुझे पसंद है, कई कई बार नहीं पसंद भी होता है, तो उस तरह से ऑप्शंस आप चूज़ करोगे। यानी आपका आंसर्स की प्रायोरिटीज़ आप इस मल्टीपल चॉइस आंसर्स से ढूंढ लो लेते हो और फिर उसे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आप जाते हो। जैसे यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आया, I pride myself in being cautious, यानी मैं खुद को सतर्क रहने में गर्व महसूस करता हूँ। हमेशा जो भी चीज़ सामने आती है वहाँ पे मैं कॉशियसली सामने जाता हूँ, कुछ भी बोलना है कुछ भी करना है तो कॉशियसली करता हूँ। अगर ऐसा है तो फिर आपको चॉइस करना है आंसर, अगर ऐसा नहीं है तो उसमें से जो लो प्रायोरिटी वाला आंसर है वो लो प्रायोरिटी वाला आंसर आपको चॉइस करना है। सो इसे डिपेंड ऑन you, आपको जो पसंद है उस तरह से आप क्वेश्चंस का आंसर चॉइस करते हो और फिर अगले क्वेश्चंस की तरफ आप जाते हो। जैसे थर्ड वन क्वेश्चन आता है, I could be consider content, loyal, accommodating and mild, यानी आप संतुष्ट रहना पसंद करते हो, आप लॉयर यानी वफादार, कोई भी काम करते हो तो वफादारी से करना पसंद करते हो, आप मिलनसार हो, लोगों के साथ आप घुल मिल के बातें करते हो, आप थोड़े सॉफ्ट हो यानी सौम्य माना जाता है आपको, इस तरह का आपका बिहेवियर है। अगर इसमें से कोई भी एक या सेटिस्फाइंग हो, मिलनसार हो, सॉफ्ट हो, सबके सब ये चीज़ें आप में है ऐसा नहीं, उसमें से कोई भी अगर एक अच्छा तरह से होता है तो उस प्रायोरिटी का आंसर आप चॉइस करोगे, अगर नहीं है तो उस लो प्रायोरिटी वाला आप आंसर चॉइस करोगे। यानी चार आपके सामने ऑप्शंस रहेंगे, उसमें से एक आप ऑप्शंस चूज कर लेते हो और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ आप मोड़ लेते हो। जैसे यहाँ पे फोर्थ नंबर का क्वेश्चन आपके सामने आ जाता है, I can sometimes be subjective in my descriptions of thing, यानी आपके बारे में होता है कि कभी-कभी आप चीज़ों को अच्छी तरह से, यानी जो भी पर्सन आपके सामने है उसको ध्यान में रखते हुए, जो भी चीज़ आपके सामने घट रही है उसे ध्यान में रखते हुए आप विवरण उसका लेते हो, यानी आप अच्छी तरह से डिस्क्राइब कर सकते हो, यानी व्यक्तिपरक आप उसका विवरण कर सकते हो। अगर आप ऐसे हो तो फिर आप उस प्रायोरिटी का आंसर चॉइस करोगे, अगर नहीं तो लो प्रायोरिटी वाला आप चॉइस करोगे।
और वो चॉइस करने के बाद वापस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आप बढ़ते हो। जैसे फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन आपके सामने आ गया, when getting other people to do things I am patient, यानी पेशेंटली आप काम करते हो। दूसरों के द्वारा जब कोई भी कार्य होता है, दूसरा कोई भी काम करता है तो आप पेशेंस पाल लेते हो। नहीं तो बहुत बार लोग क्या करते हैं कि दूसरे के पीछे लग जाते हैं, नहीं जल्दी जल्दी करो, ऐसा करो, ऐसा करो, ऐसा नहीं। तो आपके पास पेशेंस है, अगर है आपके पास पेशेंस उस तरह का तो ठीक है, आप उस प्रायोरिटी का आंसर चॉइस करोगे। अगर नहीं आप में पेशेंस है तो लो प्रायोरिटी वाला आप चॉइस करोगे। सो, इस तरह से आप सब क्वेश्चंस के आंसर्स देते हो और वो सिर्फ आपको टिक मार्क करना होता है। तो हमने देखा कि जब भी हमारे सामने क्वेश्चंस आता है तो लिंक आता है, लिंक को हम क्लिक करते हैं, उसमें हमारा डिटेल डालते हैं और पासवर्ड डालते हैं। पासवर्ड डालने के बाद में फर्स्ट हमें Multiple Intelligence का क्वेश्चंस मिलता है, वो सब आंसर्स देते हैं। फिर हमें पर्सनालिटी वाला क्वेश्चन सेट मिलता है, उसके सब आंसर्स हम देते हैं। और ये आंसर्स देने के बाद में एक भी अगर उसमें क्वेश्चंस रह जाता है हमारा, तो हम क्वेश्चंस का ये जो सीट्स है वो सबमिट नहीं कर पाते। तो हमें यहाँ पे प्रिकॉशंस लेना है कि हर एक क्वेश्चंस हमें आंसर्स में कन्वर्ट करना है, यानी वो जो चॉइस मल्टीपल चॉइस आपको दिया है उसमें से तो टिक मार्क होना ही चाहिए। ये जब आप क्वेश्चंस के आंसर्स देते हो तो पेरेंट्स अगर आपके सामने है या कोई भी आपका कलीग्स आपके साथ बैठा है तो ठीक है, लेकिन जो भी आंसर्स देना है आपको खुद को देना है, किसी को पूछकर आपको ये आंसर्स नहीं देने, यानी दूसरे पर्सन का इन्वॉल्वमेंट यहाँ पे नहीं चाहिए। इसीलिए थर्टीन इयर्स और उसके ऊपर वाले बच्चों के लिए ही या फिर एडल्ट के लिए ये टेस्ट होता है, ताकि उन्हें खुद की बातें खुद को पता होती है। तो पेरेंट्स का इन्वॉल्वमेंट इसमें नहीं चाहिए, अपने पार्टनर्स का इन्वॉल्वमेंट इसमें नहीं चाहिए, वो पर्सन को खुद को आंसर्स ही देने हैं। और ये सब कुछ होने के बाद में एंड में जब आप सबमिट करते हो तो आपको स्क्रीन पे दिखाई देता है कि सक्सेसफुली सबमिट हो गया। अगर ये मैसेज आता है तो that means okay, आपने सब सबमिट कर लिया है। जब आप उस स्क्रीन से बाहर भी आते हो, सबमिट करने के बाद में उस स्क्रीन से बाहर आ जाते हो, तो इसका भी मतलब ये होता है कि आपका जो आंसर शीट है वो सबमिट हो गया। अगर उस स्क्रीन से आप बाहर नहीं आ रहे हो तो इसका मतलब कोई तो एक क्वेश्चन है कि जिसका आपने आंसर नहीं दिया है, तो आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करके देखना पड़ेगा कि कौन सा आंसर्स आपने नहीं दिया है, और वो आंसर्स देने के बाद में फिर सबमिट करते हो तो आपका क्वेश्चनियर सबमिट हो जाता है। और एक क्वेश्चनियर जब हमारे पास आंसर्स उसके आते हैं तो हम उसका एनालिसिस करते हैं और फिर आपको report डेवलप करके भेज देते हैं और उस report के बेसिस पे आपकी काउंसलिंग्स होती है। तो ये पूरा प्रोसेस है Psychometric test counselling का। आपने ये पूरा वीडियोस अगर ध्यान से देखा है, समझा है, तो डेफिनेटली जब लिंक आपके सामने आ जाएगी तो आपको अच्छी तरह से पता रहेगा कि किस तरह से हमें ये टेस्ट देनी है।
Thank you, thank you very much.